नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज वही लघु पाराशरी की श्रृंखला में जो मैं आपको श्लोक बता रहा हूं उसी का तेरहवां श्लोक है। उसके साथ एक या दो श्लोक और भी शामिल हो जाएंगे जो राहु-केतु से संबंधित। राहु-केतु के परिणाम के बारे में अक्सर बहुत धारणाएं रहती हैं कि राहु-केतु परिणाम कैसा देंगे, राहु-केतु परिणाम अच्छा देंगे या बुरा देंगे, या बहुत बुरा देते हैं या बहुत अच्छा देते हैं, छप्पर फाड़ के देते हैं। इस तरह की बातें बहुत होती रहती हैं राहु-केतु के बारे में। तो राहु-केतु के बारे में बहुत ज्यादा श्लोक तो नहीं, लेकिन फिर भी कुछ श्लोक वर्णित है लघु पाराशरी में और फल दीपिका में भी कुछ श्लोक वर्णित है इसके बाद। तो वही श्लोक जो लघु पाराशरी या फल दीपिका में है उसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा, जिससे सब क्लियर हो जाता है कि जब हमें राहु-केतु के रिजल्ट के बारे में बात करनी हो तो कैसे उसके रिजल्ट्स के बारे में बात करें, कैसे उसके परिणाम बताएं। तो देर न करते हुए चलते हैं। लघु पाराशरी में श्लोक नंबर तेरह है जो कहता है, यद्यदा भावगतो वापि यद्यदावेश संयुक्तो ततत फलानि प्रबलो प्रदिशिताम तमोग्रह। तमोग्रह का मतलब होता है, ये आपके राहु-केतु को तमोग्रह बोला जाता है और प्रबल माना जाता है, बहुत प्रबल इनको माना जाता है। ये कहते हैं कि जैसे भाव में वो होते हैं और जैसे भावेश के साथ वो संयुक्त होते हैं, यद्यदा भावगतो वापि, यदि जैसे भाव में वो हों और जैसे भावेश के साथ वो संयुक्त, उस तरह के फल ये देते हैं। तमोग्रह जो है राहु-केतु उस तरह के फल देते हैं जैसे भाव में वो हैं या जैसे भाव के स्वामी के साथ वो बैठे। चलिए इसका उदाहरण मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके बारे में बहुत सिंपल सा है, वो टिप्पणी मैं आपको बता देता हूं। तो जैसे मैंने बताया कि राहु-केतु को प्रबल तमोग्रह बोला गया है, इसमें राहु-केतु की दूसरी राशि तो होती नहीं है, तो राहु-केतु का तो यही हिसाब है, जहां बैठेंगे वहीं एक धुएं की तरह हैं, उसी भाव के स्वामी की तरह व्यवहार करेंगे। इसलिए राहु-केतु के बारे में बोला है कि राहु-केतु जिस भाव में बैठेंगे या जिस भाव के स्वामी के साथ होंगे उस तरह की रिजल्ट वो लोग करें। अब दो तरह की दो बातों पर उसका रिजल्ट निर्भर हुआ राहु-केतु। पहला पहला रिजल्ट निर्भर हुआ कि जिस भाव में ये होते हैं उस भाव की प्रकृति के अनुसार। अगर दूसरे भाव में बैठे हैं तो दूसरे भाव की प्रकृति के अनुसार, चौथे भाव में बैठे हैं तो चौथे भाव की प्रकृति के अनुसार। तो पहला रिजल्ट तो ये हुआ। दूसरा रिजल्ट कौन सा हुआ? दूसरा रिजल्ट हुआ कि जिस भी भावेश के साथ बैठे हैं या जिस भाव के साथ बैठे हैं उसके स्वामी की प्रकृति के अनुसार। मतलब अगर वो बैठे हैं बुध के साथ तो बुध की प्रवृत्ति के अनुसार, बृहस्पति के साथ तो बृहस्पति की प्रवृत्ति के अनुसार उसका भी रूप ले लेंगे। तो ये राहु-केतु के बारे में ध्यान रखना। अब इसमें कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे यहाँ देखिए कि राहु-केतु अगर अकेले हो, उनके साथ कोई ग्रह ना हो, तब क्या? राहु-केतु अकेले हो तो पहले, पांचवें और नवे भाव में, त्रिकोण में ये शुभ होते हैं। जैसा श्लोक में कहा कि जिस भाव में होते हैं उस भाव के अनुसार इनका फल होता है। तो ये त्रिकोण वाला भाव शुभ भाव है, इसलिए इन भावों में राहु-केतु शुभ कहलाए जाते हैं। अगर किसी की कुंडली में त्रिकोण में राहु-केतु हो एक पांच नौ भाव में, तो वो अच्छे रिजल्ट देने वाले होंगे अपनी दशा और अंतर्दशा। राहु-केतु तीसरे, छठे, आठवें और ग्यारहवें, तीसरा, छठा, ग्यारहवां भाव तो त्रिशडाय भाव कहलाता है, आठवां भाव भी बहुत अशुभ भाव कहलाता है, पाप भाव कहलाता है। इन भावों में राहु-केतु के रिजल्ट अच्छे नहीं मिलते क्योंकि इन भाव की प्रकृति ही अशुभ। तीसरा, छठा, आठवां और बारहवां। तो इन भाव की प्रकृति अशुभ होने के कारण इन भावों में रिजल्ट राहु केतु के अच्छे नहीं मिलते यदि आपकी कुंडली में इन भावों में राहु केतु बैठे। राहु केतु अगर केंद्र में हो तो केंद्र के बारे में तो हम लोग जानते हैं कि केंद्र के स्वामी जो हैं वो न्यूट्रल हो जाते हैं, केंद्र के स्वामी न्यूट्रल हो जाते हैं। ये पीछे श्लोक हम लोगों ने पढ़ा है और उस श्लोक के अंदर बिल्कुल साफ लिखा हुआ था कि अगर अशुभ ग्रह केंद्र में हो तो वो अशुभता भूल जाता है, शुभ ग्रह केंद्र का स्वामी हो तो वो शुभता भूल जाता है। तो शुभ ग्रह हो या अशुभ ग्रह हो, अगर वो केंद्र का स्वामी हो तो वो अपनी शुभता और अशुभता भूल जाता है। इसी प्रकार राहु केतु भी अपनी शुभता और अशुभता भूल जाते हैं और न्यूट्रल फल मतलब सम फल देते हैं। ठीक है, जो नॉर्मल फल होते हैं वही फल वो देते हैं, ना अच्छा ना बुरा, ना बहुत अच्छा ना बुरा, ऐसा फल ये देते हैं। अब राहु केतु की पोजीशन अगर दूसरे भाव में और बारहवें भाव में हो तब कैसी पोजीशन होगी। दूसरे और बारहवें भाव के लिए हमने श्लोक आठ में पढ़ा है कि दूसरे और बारहवें भाव के स्वामी का रिजल्ट जो डिपेंड करता है वो डिपेंड करता है कि वो किस प्लेनेट के साथ एसोसिएटेड है और उनकी दूसरी राशि किस भाव में। ये हमने पीछे पढ़ा था कि वो किस प्लेनेट के साथ एसोसिएटेड है। अगर शुभ प्लेनेट के साथ एसोसिएटेड है, शुभ भावों के स्वामी के साथ एसोसिएटेड है, तो दूसरे और बारहवें भाव के स्वामी अच्छे रिजल्ट देंगे। अगर वो अशुभ प्लेनेट के साथ एसोसिएटेड है, तात्कालिक रूप से बात कर रहा हूं मैं, अशुभ अशुभ की तात्कालिक रूप से बात कर रहा हूं कि अगर वो अशुभ भावों के स्वामी के साथ बैठे, चाहे वो शुभ प्लेनेटिक नैसर्गिक रूप से शुभ प्लेनेटिक क्यों ना हो, तो वो अच्छा रिजल्ट नहीं देते दूसरे बारहवें भाव के स्वामी। तो दूसरे और बारहवें भाव के स्वामी की तरह ये बिहेव करेंगे, राहु केतु वहां बैठेंगे, क्योंकि इनकी दूसरी राशि तो कोई होती नहीं है, तो ये भाव के अनुसार ही फल देंगे। यानी राहु केतु, राहु बारहवें भाव में बैठेगा तो व्यय कराए, विदेश भी भेजेगा आपको, सिंपल बात। दूसरे भाव में बैठा है तो अपनी दशा अंतरदशा में धन दे सकता है। लेकिन पाप ग्रह है तो पाप ग्रह कुछ ना कुछ तो करता ही है, क्योंकि हमने शनि, सूर्य, मंगल, राहु, केतु इनको अशुभ ग्रह बोला। तो अशुभ ग्रह ठीक है अपने हाउस में बैठे हों, अपने भाव को देखते हो तो वृद्धि तो करते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ जहां बैठते हैं वहां पे वो अशुभता भी करते हैं, क्योंकि उनके कारकत्व हैं ऐसे है, उनकी नेचर ऐसी है, तो वहां से रिलेटेड सजीव को वो थोड़ा प्रभावित कर। तो ये था खैर राहु केतु के बारे में कि राहु केतु दूसरे और बारहवें भाव में किस तरह के परिणाम देंगे। तो राहु केतु दूसरे और बारहवें भाव में बैठे हों तो दूसरे और बारहवें भाव के हिसाब से परिणाम देंगे, जैसी उनकी कैरेक्टरिस्टिक है उस हिसाब से परिणाम देंगे। और किसी ग्रह के साथ बैठे हों, उस ग्रह की शुभता या अशुभता अगर तात्कालिक रूप से शुभ ग्रह के साथ बैठे हैं तो शुभ हो गए, और तात्कालिक रूप से अशुभ ग्रह के साथ बैठे हैं तो वो अशुभ। अब राहु केतु किसी ग्रह के साथ ही हो, ये तो जैसे मैंने बता दिया आपको, तो क्या है, तो उसका एक मिश्रित परिणाम होता है कि भाई घर की स्थिति के अनुसार तो कुछ परिणाम हो रहा है, ग्रह के किसी ग्रह के स्वामी की संयुक्ति के साथ कुछ और परिणाम हो रहा है, तो वो भी ध्यान देना होता है। दो तरह के रिजल्ट मिल जाते हैं। राहु दूसरे भाव में बैठा तो घर के अनुसार रिजल्ट दे रहा है, किसी ग्रह के साथ बैठा तो उस ग्रह के अनुसार रिजल्ट दे रहा है, तो दो परिणाम मिल जाते हैं। अगर मान लिया अशुभ ग्रह के साथ, अशुभ ग्रह के साथ बैठा है, अशुभ भाव के स्वामी के साथ बैठा है, तो अशुभ भी परिणाम देगा राहु, दूसरे भाव में बैठ के या बारहवें भाव में बैठ के।
तो मिश्रित परिणाम हो जाते हैं अगर वो किसी भाव के स्वामी के साथ बैठे। यदि त्रिकोण के स्वामी के साथ युति हो उनकी तो शुभ परिणाम देंगे। ये तो ये तो बता ही दिया कि त्रिकोण के स्वामी के साथ उनकी युति है, चाहे वो त्रिकोण का स्वामी नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह है या अशुभ ग्रह है तो वो शुभ परिणाम देंगे। त्रिष्टाय भाव के स्वामी के साथ युति हो तो अशुभ परिणाम देंगे। अष्टमेश के साथ युति हो तो उसका अशुभ परिणाम देंगे। यदि केंद्र के स्वामी के साथ युति हो तो उस घर की स्थिति के अनुसार रिजल्ट मिलेगा जिस घर में वो बैठे हैं, क्योंकि केंद्र का स्वामी तो उसका तटस्थ रहता है, न्यूट्रल रहता है। यदि दूसरे या बारहवें भाव के स्वामी के साथ उनकी युति हो राहु केतु की, तो वो दूसरे या बारहवें के स्वामी के साथ साथ उस घर में जहां स्थित है उसका परिणाम देंगे। लेकिन दूसरे और बारहवें बारहवें का स्वामी जो होता है वो स्थितिहीन परिणाम देता है, वो वो परिणाम देता है किस ग्रह के साथ बैठे हैं वो स्वामी, दूसरे ग्रह, दूसरे और बारहवें ग्रह के, और उनकी दूसरी राशि का। अब राहु केतु मान लिया किसी ऐसे ग्रह के साथ युति कर रहे हैं जो त्रिकोण का स्वामी है और छठे और आठवें भाव का स्वामी भी है, तब क्या? जैसे कुंभ लगन में बुध या कन्या लगन में शनि और राहु केतु के साथ वो युति बना लें तो क्या होगा? तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कन्या लगन में कौन सी राशि है। दस नंबर राशि उसकी छठे भाव, पांचवें भाव में आएगी, एक त्रिकोण में आएगी, और ग्यारहवें नंबर राशि उसकी छठे भाव में आएगी, तो वो दोनों का हुआ। तो लेकिन वो उस केस में भी बुरे परिणाम नहीं देगा क्योंकि राहु केतु त्रिकोण के स्वामी के साथ बैठे हैं। थोड़ा मिश्रित परिणाम हो सकता है क्योंकि उनके पास उनकी मूल त्रिकोण राशि वो छठे भाव में है कन्या लगन में शनि की, तो वो थोड़ा बहुत मिश्रित परिणाम हो सकता है, लेकिन वो अच्छे फल। तो ये था राहु केतु के बारे में जो मैंने आपको बताया। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। इसके अलावा और भी प्रिंसिपल्स हैं जो राहु केतु के बारे में बताते हैं, वो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगा। दो या तीन क्लास इसकी राहु केतु के बारे में बनेगी, उनको जरूर देखिएगा तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि राहु केतु के परिणाम कैसे बताए जाएं कुंडली के अंदर। देख, आशा करता हूं आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोग जुलाई के महीने से नई एडवांस astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग इच्छुक हो वो दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।